चलिए हम शुरू करते हैं आज क्लास टेंथ का लेसन टू। लेसन टू जिसका नाम है Fable. ये एक कविता है जिसको लिखा है राल्फ वेल्डो एमरसन ने। तो पहले जान लेते हैं ये Fable का मतलब क्या होता है। Fable का मतलब होता है एक काल्पनिक कहानी, काल्पनिक कविता। तो ये जो भी हम आगे पढ़ेंगे, इस कविता में जो भी लिखा है वो एक कल्पना के तौर पे एमरसन ने लिखा है। चलिए हम पहले इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, एमरसन के बारे में पहले थोड़ा सा जान लें। तो ये जो राल्फ वेल्डो एमरसन है ये एक अमेरिकन एसेइस्ट, लेक्चरर और पोएट है। तो मैं पहले इनके बारे में एक थोड़ी सी छोटी सी जानकारी दे देता हूँ। जो ये हैं एमरसन जो है ये एक ट्रांसेंडेंटलिस्ट। ट्रांसेंडेंटलिस्ट का मतलब होता है मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो ये समझता है, जो ये मानता है कि इस दुनिया में जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो सजीव हो या निर्जीव हो, उन सब की उन सब के होने का एक ना एक कारण है। सब किसी ना किसी वजह से ही इस धरती पर है। यही सोच, इसी विश्वास को लेकर के ये जो एमरसन है इन्होंने ये कविता लिखी है जिसका नाम Fable है, जो हम आगे पढ़ेंगे। तो आप ये चीज़ अपने दिमाग में रखिएगा कि जो कवि हैं वो ये मानते हैं कि धरती पर रहने वाला हर चीज़, चाहे वो छोटा हो, बड़ा हो, सजीव हो, निर्जीव हो, कुछ भी हो, उन सब का धरती पर होने का कोई ना कोई एक मतलब है, उनका कोई ना कोई एक कारण है। ठीक है, तो हम इस बात को ध्यान में रखेंगे और आगे जो कविता है वो समझने में आसानी होगी। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब। तो अब कविता का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जान लीजिए, जिससे कविता को समझने में और ज़्यादा आसानी होगा। तो लिखा है, the poem describes a conversation between the squirrel and the mountain. ये जो कविता है ये बताता है एक कन्वर्सेशन के बारे में। कन्वर्सेशन होता है, कन्वर्सेशन का मतलब है बातचीत। बातचीत के बारे में बता रहा है जो कि एक स्क्विरल, स्क्विरल का मतलब होता है गिलहरी, और एक माउंटेन यानी पर्वत के बीच में हो रही वार्तालाप के बारे में ये कविता बता रहा है। तो the squirrel points out that this world every being in this world every being living or non living, big or small, give their individual reasons for existence. तो स्क्विरल बोलता है, स्क्विरल कुछ पॉइंट आउट करता है, कुछ दर्शाता है कि इस धरती पर चाहे कुछ भी हो, वो जिंदा हो या जीवित ना हो, मतलब सजीव हो या निर्जीव हो, बड़ा हो या छोटा हो, उन सब के होने का, उन सब के इस अस्तित्व में रहने का, एग्जिस्टेंस यानी अस्तित्व में रहना, अस्तित्व में होने का कोई ना कोई वजह होता है, अपना ही एक कारण होता है। ठीक है, तो ये रहा इंट्रोडक्शन। अब हम आगे कविता की ओर बढ़ते हैं।
कविता की शुरुआत कुछ ऐसी होती है कि लिखा है the mountain and the squirrel had a quarrel. पहाड़ है और गिलहरी है, उन दोनों के बीच में एक झगड़ा हुआ। एक क्वेरल, क्वेरल का मतलब होता है झगड़ा, झगड़ा हुआ। And the former called the latter little prig. और फॉर्मर, फॉर्मल का मतलब, फॉर्मर का मतलब होता है जो पहले, पहले वाला यानी कि माउंटेन, और लेटर, लेटर का मतलब यहाँ पे है बाद वाला यानी स्क्विरल। तो जो पहले वाला यानी माउंटेन ने स्क्विरल को बोला लिटिल प्रिग। अच्छा, यहाँ पे लिटिल प्रिग, प्रिग, प्रिग का स्पेशली प्रिग का मतलब होता है सेटिस्फाइड। सेटिस्फाइड यानी कि जो अपने में संतुष्ट है, उसके पास जो भी है जैसा भी है वो संतुष्ट है, ऐसे को हम लोग प्रिग कहते हैं। अब यहाँ पे प्रिग के साथ लिखा हुआ है लिटिल प्रिग। अब जो माउंटेन है, पर्वत है, वो स्क्विरल का इंसल्ट करते हुए ये कहता है कि तुम छोटे तो हो, छोटे हो और मगर जितना भी तुम्हारे पास है तुम उसमें संतुष्ट हो। तुम जैसे भी हो, छोटे हो चाहे जितने भी हो थोड़े से, उसी में तुम खुश रहते हो, उसी में तुम खुश रहो। इस तरह से बोलते हुए माउंटेन ने स्क्विरल की इंसल्ट कर दी। अब जब इंसल्ट कर दी तो कर दी। अब आगे स्क्विरल क्या बोलता है वो जानते हैं। देखिए लिखा है बन रिप्लाइड। अब बन का मतलब है, बन मतलब होता है स्क्विरल। स्क्विरल का दूसरा मीनिंग बन। तो बन रिप्लाइड, स्क्विरल ने जवाब दिया, you are doubtless very big but all sorts of thing and weather must be taken in together to make up a year and a sphere. कहता है तुम निसंदेह बहुत बड़े हो, तुम निसंदेह बहुत बड़े हो। डाउटलेस यानी निसंदेह, मतलब कोई संदेह नहीं है, कोई आ, शक नहीं है, तुम सच में बड़े हो। वैसे भी पहाड़ बड़ा होता ही है, तो वही बोल रहा है कि तुम बहुत बड़े हो निसंदेह। But all sorts of things and weather must be taken together. लेकिन सारी चीज़ें, सारे मौसम एक साथ लेना ज़रूरी है। मतलब सारी चीज़ें, यहाँ पे धरती के बारे में बात हो रही है। यहाँ पे देखिए लिखा है to make up a year and a sphere. Sphere का मतलब है यहाँ पे धरती, पृथ्वी। पृथ्वी के बारे में बोलते हुए वो बन यानी स्क्विरल कहता है कि जितनी सारी चीज़ें धरती पर है, ऑल सॉर्ट्स ऑफ थिंग्स, जितनी चीज़ें धरती पर हैं और जितने भी मौसम हैं उन सब को एक साथ लिया जाता है पूरा धरती बनाने के लिए, धरती पर पूरा साल बनाने के लिए। तो पूरा साल बनाने के लिए धरती पर जितने सारे मौसम हैं उन सबको एक साथ लेना है। मतलब गर्मी है, ठंड है, बारिश है, जितने भी सारे मौसम होते हैं उन सबको एक साथ मिला करके पूरा एक साथ कंप्लीट, एक जब सर्कल कंप्लीट हो जाता है तब उसे हम एक पूरा साल कहते हैं। वैसे ही धरती पूरी की पूरी कंप्लीट कब होगी? जब इसमें सारी चीज़ें होंगी, हवा, पानी, ज़मीन, जो जीव जंतु हैं, सब के सब मिला करके एक पूरी धरती, खूबसूरत सी धरती बनेगी। वैसे ही एक साल कैसे बनेगा? जब धरती पर सारे के सारे मौसम एक साथ गिने जाएंगे, एक साथ लिए जाएंगे। तो यहाँ पर इसी तरह से कहते हुए कि जितनी सारी चीज़ें धरती पर हैं उन सबको एक साथ लेने की ज़रूरत है, उन सबको एक साथ लेना है ताकि धरती पूरी कंप्लीट हो। मतलब धरती को पूरा बनाने के लिए सबका होना ज़रूरी है, चाहे वो छोटा हो बड़ा हो, सब रहेंगे तभी धरती पूरी की पूरी कंप्लीट होगी, मतलब सब कुछ कंप्लीट होगा। तो यहाँ पे जो स्क्विरल है वो अपने बारे में भी, अपनी भी धरती पर एग्जिस्टेंस, मतलब अपने भी होने का एहसास और उसकी भी होने की ज़रूरत को दर्शाते हुए ये कहता है कि धरती पर सभी का होना बराबरी बराबर तरीके से ज़रूरी है, सब एक साथ रहना ज़रूरी है। ठीक है, तो अब चलिए कविता का अब आगे देखते हैं। स्क्विरल अपनी बात को कंटिन्यू करते हुए बोलता है, and I think it no disgrace to occupy my place. Disgrace का मतलब होता है शर्म, लज्जा। ऑक्यूपाई का मतलब होता है ग्रहण करना या दखल करके रखना, ठीक है, अपनी जगह दखल करके रखना। तो स्क्विरल बोलता है कि आ, मुझे और मुझे ऐसा नहीं लगता, मैं ऐसा सोचता हूँ कि मुझे धरती पर अपनी जगह चाहे छोटी सी क्यों ना हो, कि मेरा साइज़ तो बहुत छोटा सा है, तो चाहे छोटी सी जगह क्यों ना हो, मुझे अपनी वो जगह दखल करने में कोई शर्म नहीं है। आप तो इतने बड़े हो, वो पहाड़ को बोलता है, आप तो इतने बड़े हो, इतने बड़े से शरीर को इस धरती पर टिका के रखे हुए, इस धरती की इतनी बड़ी जगह घेर के रखी हुई है, और आपके मुकाबले तो मेरे लिए धरती पर जो मेरी जगह है वो बिल्कुल थोड़ी सी है, नगण्य है, एकदम बिल्कुल ना के बराबर है, लेकिन फिर भी मुझे उतनी छोटी सी जगह भी ग्रहण करने में, दखल करने में कोई शर्म नहीं है, क्योंकि मेरी भी कोई ना कोई एग्जिस्टेंस है, अस्तित्व है इस धरती पर। मैं भी किसी ना किसी कारण की वजह से बनाया गया हूँ, जैसा कि आपको किसी ना किसी कारण की वजह से बनाया गया है। ये सब कौन बोल रहा है? तो ये सारी की सारी बातें गिलहरी बोल रही है, पहाड़ को बता रही है। अब आगे देखते हैं आगे क्या बोलती है। If I am not so large as you, you are not so small as I. अगर मैं आपकी तरह विशाल नहीं हूँ, आपकी तरह बड़ा नहीं हूँ, लार्ज यानी बड़ा, विशाल, अगर मैं आपकी तरह विशाल या बड़ा नहीं हूँ तो आप भी मेरी तरह छोटे नहीं हैं।
एकदम पूरा सीधा सीधा अपनी बातों से ही इंसल्ट कर रहा है, बोलते हुए ये कह रहा है कि अगर आप बहुत बड़े हो, बहुत विशाल हो, सब कुछ कर सकते हो, इतने बड़े हो, देख सकते हो, पूरी दुनिया दिखाई दे रही है आपके ऊपर से, आपको दिखा रहा है कि कहाँ ज़मीन है, कहाँ पे समुद्र है, सब दिख रहा है, लेकिन फिर भी मैं मैं जो हूँ छोटा सा हूँ, आप मेरी तरह छोटे नहीं हो, आप मेरी तरह छोटी छोटी चीज़ों को नहीं देख सकते हो, छोटे छोटे काम जो आ, मैं कर सकता हूँ वो आप नहीं कर सकते हो। तो ये अपनी मैंने बातों से ही पहाड़ को इंसल्ट कर रहा है, पहाड़ की थोड़ी सी खिंचाई कर रहा है, ठीक है। अब देखिए जैसे आ, अगली लाइन जैसे लिखता है, and not half so spry. Spry spry का मतलब है फुल ऑफ एनर्जी, यानी कि एक्टिव, कभी भी इधर से उधर कूदते रहना। जैसे कैसे छोटी सी गिलहरी कभी इधर भागती है कभी उधर भागती है, भागते रहती है इधर उधर, तो वैसे ही वो बोलती है कि आप मेरी तरह ज़रा से भी यानी एक्टिव नहीं हो, आप जहाँ एक बार टिक गए सो टिक गए, उसके बाद फिर जब तक आपका नाश नहीं होगा तब तक आप यहीं पे टिके रहोगे। लेकिन मैं मैं एकदम जब चाहूँ जहाँ चाहूँ इधर उधर कूद सकता हूँ, भाग सकता हूँ, I am full of energy, मैं पूरी तरह से ऊर्जा से भरा हुआ हूँ। लेकिन आप एकदम पूरा टिक गए तो टिक गए, ठीक है। आप में मेरी मेरी तरह की एनर्जी का आधा हिस्सा भी नहीं है, हाफ भी नहीं है, हाफ क्या थोड़ा सा भी नहीं है, ठीक है। तो ये बोलते हुए गिलहरी अपमान अपमानित करती है पहाड़ का, ठीक है, अपनी मानी मीठी मीठी बातों से अपमानित करते हुए आगे देखते हैं अब आगे और क्या बोलती है, आगे की कविता में समझने की कोशिश करते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आगे बोलता है squirrel that I will not deny you make a very pretty squirrel track, कि मैं ये मना नहीं करता, ये अस्वीकार नहीं करता, डिनाई मतलब अस्वीकार करना, अस्वीकार नहीं करता कि आप एक बहुत खूबसूरत स्क्विरल ट्रैक यानी कि गिलहरियों के जाने का रास्ता, जैसे जो पहाड़ है वो बहुत सारे जंगल रखता है अपने ऊपर, उन सब पर पेड़ों पर कभी एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर कूदते हुए गिलहरियाँ जाते रहती हैं। तो ऐसे ही बोल रहा है, एक तरह से व्यंग या मजाक करते हुए वो बोलता है स्क्विरल पहाड़ को कि मैं ये मना नहीं करता कि आप हम स्क्विरल्स के लिए, हम छोटे छोटे जीवों के लिए एक सुंदर सा रास्ता तैयार करते हो अपने ऊपर ही। आ, आगे देखिए लिखा हुआ है talent differ all is well and wisely put. फिर टैलेंट का मतलब गुण, डिफर यानी अलग अलग, पृथक, ठीक है। आ, जो गुण है वो सबके अलग अलग होते हैं, सारी धरती पर जीव जो है वो अपनी अपनी क्वालिटीज़ रखते हैं अपने लिए।
अलग अलग सोच, अलग समझ, सबका अपना अपना अलग गुण है। तो all is well and wisely put, सबको अच्छे से, अच्छी तरह से और वाइजली यानी कि चतुराई से, चालाकी से, ठीक है। All is well and wisely put, सब कुछ अच्छे से और बहुत ही खूबसूरत तरीके से, बहुत ही बुद्धिमानी के तरीके से भगवान ने सबको अलग अलग टैलेंट दिया है, ठीक है। जहाँ पे जिसकी ज़रूरत है वहाँ उसको रखा है और वही क्वालिटी उनको दी गई है, ठीक है। तो इस तरह से स्क्विरल बोलता है कि जैसा आप अपनी क्वालिटी रखते हो वैसे ही मैं भी अपना कोई ना कोई गुण रखता हूँ, ठीक है। अब देखिए आगे क्या बोलता है squirrel, if I can not carry forest on my back neither you crack a nut. आगे बोलता है कि अगर मैं अपनी पीठ पर, बैक बैक का मतलब यहाँ पे पीठ, ठीक है, अगर मैं अपनी पीठ पर जंगल नहीं ढो सकता, ठीक है, अगर मैं अपनी पीठ पर जंगल को नहीं ढो सकता, लाद नहीं सकता, तो वैसे ही आप जो है छोटी अखरोट, नट यानी अखरोट तोड़ नहीं सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैं आपकी तरह जंगल नहीं ढो सकता, वैसे ही आप मेरी तरह छोटे छोटे काम नहीं कर सकते, ठीक है। छोटे छोटे जो अखरोट होते हैं वो तोड़ नहीं सकते, वो काम मेरा है और आपका काम आपका है, ठीक है। तो इस तरह से गिलहरी ने अपनी भी बात रखी, खुद की भी इंसल्ट का जवाब दे दिया और ये भी बता दिया अच्छे से कि धरती पर सभी के होने का कोई ना कोई कारण है, ठीक है। सब अपने अपने किसी न किसी कर्म के लिए धरती पर आए हैं, ठीक। तो वैसे ही आप भी अपना कर्म करते रहिए, अच्छे से मन लगा के पढ़ाई कीजिए, क्योंकि अभी आपका काम पढ़ने का है और अभी तो कुछ दिनों से छुट्टी चल रही है, तो बहुत अच्छे से एंजॉय कीजिए। एंजॉय क्या करना, घर में बैठ कर के अच्छे से ये टाइम को यूटिलाइज़ कीजिए पढ़ाई में, अपनी पढ़ाई को और ज़्यादा आगे लेकर के जाइए, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो इस समय का बहुत सदुपयोग कर रहे हैं, ठीक है। एक महान आदमी ने कहा है कि जब तुम सो रहे हो कोई ना कोई जाग रहा होगा और जिस दिन वो तुमसे मिलेगा वो जीत जाएगा। तो वैसे ही अभी आप अपने समय का अच्छे से इस्तेमाल कीजिए, पढ़िए और अच्छे से तैयारी कीजिए, ठीक है। तो good luck and thank you for watching. और अगर आपको ना मेरे कंटेंट्स अगर पसंद आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, take care, bye.